जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro Aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं कुंभ राशि के मंथली राशिफल, यानी अप्रैल का जो महीना आ रहा है वो कुंभ राशि के लिए कैसा रहेगा, क्या उनके स्वास्थ्य की स्थिति, धन की स्थिति, दाम्पत्य जीवन, उनके प्रेम की स्थिति, उनके दाम्पत्य की और स्टूडेंट की स्थिति क्या रहेगी, कुंभ राशि वालों की संतान की स्थिति कैसी रहेगी, व्यापार की स्थिति क्या रहने वाली है, इसके बारे में इस कार्यक्रम में हम डिटेल में मित्रों चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले ग्रह गोचर के अनुसार पहले हम स्वास्थ्य के बारे में जानते हैं कि अप्रैल में कुंभ राशि वालों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो स्वास्थ्य में देखा जाए तो शनि महाराज बैठे हैं, शश का शश नाम का योग का निर्माण करा रहे हैं और कहा जाता है केंद्र भाव में शनि बैठ जाए तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो ऐसे में अप्रैल के महीने में देखा जाए तो जो भी कुंभ राशि वाले हैं उनके केंद्र भाव में शनि बैठे हैं तो बड़े राजनीतिक लोगों से आपकी अचानक मुलाकात हो सकती है, प्रसिद्ध फेमस पर्सनैलिटी वाले लोगों से, सेलिब्रिटी से आपकी अचानक मुलाकात और आप सेल्फी का दौर रहेगा। यानी कुल मिला के देखा जाए तो अप्रैल के महीने में आपका हेल्थ ठीक है, लेकिन शनि हड्डियों और दांत का का कारक होता है, तो कहीं ना कहीं अप्रैल के महीने में हल्की दांत की प्रॉब्लम, हड्डी हड्डियां या घुटनों से संबंधित समस्या आपको कुछ लोगों को परेशान कर सकती है। सबको परेशान नहीं करेगी, लेकिन कुछ 20% कुंभ राशि वाले ऐसे होंगे जिनको यह परेशानी करेगी। अदरवाइज देखा जाए तो 80% जो कुंभ राशि वाले वो किसी ना किसी फेमस हस्ती, सेलिब्रिटी से अप्रैल के महीने में टकराने वाले हैं। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो सूर्य और बुध दोनों के दोनों धन भाव में बैठे हैं कुंभ राशि के, यानी कि यश योग का निर्माण आ रहा है। कोई पॉजिटिव धन संबंधी बड़ी खबर आपको अप्रैल के महीने में मिल सकती है, या, या धन संबंधी कोई बड़ा पोस्ट आपको मिलेगा या बड़ी पद, बड़ी जिम्मेवारी आपको मिल सकती है कार्यभार में, जिसमें आपकी धन की वृद्धि भी होगी। साथ ही साथ कुंभ राशि का कई सालों से सरकारी रुका हुआ धन या सरकारी अटका हुआ धन उनको मिल सकता है। साथ ही साथ कृषि संबंधी धन या कृषि संबंधी काम भी आपका होगा। बैंक संबंधी या एफडी या डिपॉजिट या शेयर में जो आपने पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं उससे संबंधित कोई बड़ा लाभ भी आपको प्राप्त हो सकता है। तो बैंक से भी आपको कोई ना कोई अच्छा धन प्राप्त हो सकता है। साथ ही साथ देखा जाए कुछ कुंभ राशि वालों को इंश्योरेंस से या ट्रेडिंग से कहीं ना कहीं शेयर से आपको कुछ ना कुछ धन का लाभ होगा। तो कुल मिला के कुंभ राशि की देखा जाए तो अप्रैल में आर्थिक स्थिति बहुत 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 अच्छी रहेगी। अब बात करते हैं परिवार भाव की, तो परिवार भाव में देखा जाए परिवार भाव के स्वामी शुक्र हैं, शुक्र अभी राहु के साथ में बैठे हैं, तो ये स्थिति तो अच्छी नहीं है और 6 अप्रैल तक वो राहु के साथ में ही रहेंगे। यानी 1 तारीख से लेकर और 6 अप्रैल तक देखा जाए जो शुक्र और राहु की युति बैठी है, तो आपको ये जो 6 दिन है कुंभ राशि वालों को वाहन सावधानी से चलाना है या वाहन पे आपका खर्चा आ जाएगा। घर के उपकरण पहले एक खराब, फिर दूसरा खराब, फिर तीसरा खराब, उनमें खर्चे पे खर्चा आएगा। तो ये कारण रहेगा शुक्र और राहु की युति जो 6 अप्रैल से। 7 अप्रैल से लेकर और 30 अप्रैल तक देखा जाए तो कहीं ना कहीं माता पिता या पैतृक गांव से या पैतृक जगह से कोई ना कोई लाभ या तो माता पिता से होगा कुंभ राशि वालों को, या पैतृक भूमि से या पैतृक गांव से आपको कुछ ना कुछ लाभ होगा। साथ ही साथ फैमिली का किसी मेंबर का या फैमिली के किसी सदस्य का किसी शैक्षिक संस्थान से कोई लाभ होगा या किसी शैक्षणिक स्थान में उसका चयन हो जाएगा। तो कुल मिला के फैमिली के किसी मेंबर का भी अच्छा होने वाला है। साथ ही साथ देखा जाए तो थोड़ा बहुत अप्रैल के महीने में फैमिली मेंबर का वाहन का खर्चा भी लिखा हुआ है, लेकिन अच्छा भी हो रहा है।
जय माता दी।
जय माता दी।
बिष्ट जी, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपका अपना खुद का अनुभव कैसा रहा, जो आपको उपाय बताए हैं उन उपायों से आपको क्या लाभ मिला?
देखिए जी, हम तो पंडित जी से बीस पच्चीस साल से जुड़े हुए हैं और हमारा अनुभव बहुत बढ़िया रहा है।
हाँ जी, हाँ जी। अच्छा,
जो भी उन्होंने उपाय बताए हैं वो मतलब ज़्यादा वो नहीं बताते, जो कहते हैं कि इसका आप ये समाधान करिए, हाँ मंत्र का जाप करिए, ये करिए और आपको फल मिलेगा, और उसका फल मिलता है।
सटीक उपाय। जी। हाँ जी।
हाँ, और जो भी उन्होंने उपाय बताए हैं, चाहे वो मेरे को लेके बताए हों या मेरे परिवार को लेके बताए हैं, वो कुछ टाइम के बाद उसका फल दिखने को मिल जाता है मेरे को।
जी जी जी।
वही है,
आपको जो भी गुरुजी ने उपाय बताया उसका रिजल्ट आपके जीवन में बहुत अच्छा मिला है।
बहुत अच्छा, बहुत पॉजिटिव मिला है, उससे शक्ति मिलती है।
जी।
और बस कुछ मंत्रों में तो हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी, मंत्रों में तो शक्ति है ही।
मंत्रों में भी शक्ति है जो आप मंत्र करते हैं। जी जी। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद बिष्ट जी।
हाँ
माता रानी की कृपा और गुरु जी का आशीर्वाद हमेशा बना है।
बहुत बिल्कुल जी।
जय माता दी।
अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले उन जातक जातिकाओं के जिनकी संतान है, उनके बारे में बात करें तो 1 तारीख से लेकर 30 अप्रैल पूरा का पूरा महीना अगर देखा जाए, जो छोटी संतान है आपकी, यानी 17 से कम उम्र की संतान है, उनका उन पे थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है। यानी कि खेलते समय छोटी मोटी चोट उनको लग सकती है, भागा दौड़ी करते समय छोटी मोटी चोट के योग नजर आ रहे हैं। बात कर ले बड़ी संतान की तो उनको भी थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। अप्रैल के महीने में एक्सरसाइज करते हुए मसल में इंजरी आ सकती है या मोच आ सकती है बड़ी संतान की, यानी 18 प्लस संतान की। साथ ही साथ बड़ी संतान को अप्रैल के महीने में वाहन ध्यान से चलाना है, क्योंकि वाहन में चालान का योग बनता है और कोई नियम तोड़ने से उन पे जुर्माना भी लग सकता है। तो कुल मिला के छोटी संतान से ज़्यादा बड़ी संतान पे आपको उनको उन पे ध्यान देना पड़ेगा, उनको समझाना पड़ेगा, ये याद रखिएगा। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स की, यानी विद्यार्थियों की। तो विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो अप्रैल के महीने में मंगल पंचम भाव में बैठे हैं, तो स्टूडेंट लोग एक ही काम करने वाले हैं, लव एंड रिलेशन में अधिक इन्वॉल्व होने वाले हैं। या तो अपने लव एंड रिलेशन में आप इन्वॉल्व होंगे या दूसरे के जीवन में क्या चल रहा है उसमें ज़रूरत से ज़्यादा इन्वॉल्व होकर अपना टाइम वेस्ट करने वाले हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो किसी को इम्प्रेस करने के लिए स्टूडेंट खुला खर्चा करने वाले हैं। तो कुल मिला के विद्यार्थियों की एजुकेशन के लिए, एकाग्रचित्ता के लिए अप्रैल का महीना तो अच्छा नहीं है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले उन लोगों की जो नौकरी करते हैं, यानी कि जो वह प्राइवेट सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में नौकरी करते हैं, उनका अप्रैल का महीना कैसा रहेगा। तो एक तारीख से लेकर और 30 अप्रैल तक देखा जाए तो काम के सिलसिले में बहुत सारी मीटिंगें अप्रैल के अंदर होंगी। एक मीटिंग खत्म नहीं होगी, दूसरी मीटिंग होगी, कुछ नया सीखने को आपका आपको मिलेगा। यानी कि एक तो मीटिंगें ज़्यादा होंगी, साथ ही साथ कोई मैनेजमेंट का कोई कार्यक्रम, कुछ सीखने का आ, का कोई ना कोई आ, आपके संस्थान के अंदर प्रोग्राम रखा जाएगा जिसमें आपको अपने को अप टू डेट, अपने काम को अप टू डेट करने का एक तो मौका मिल सकता है। साथ ही साथ काम के सिलसिले में अप्रैल के महीने में पानी की यात्रा के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ किसी बड़ी उम्र की महिला से आपकी बहस हो सकती है या बड़े उम्र के पुरुष से आपकी बहस हो सकती है अप्रैल के महीने में काम के सिलसिले में। तो कुल मिला के देखा जाए तो अप्रैल का महीना सीखने वाला और मीटिंगे वाला ज़्यादा रहेगा, काम सामान्य है। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की, यानी कि आपका दाम्पत्य जीवन कुंभ राशि का कैसा रहेगा। तो एक तारीख से लेकर 30 अप्रैल तक देखा जाए तो पहले हम बात करते हैं लव कपल की, यानी प्रेमी प्रेमिका जिनका लव एंड अफेयर जोरों शोरों से चल रहा है उनके बारे में बात करें तो आपका जो पार्टनर है अप्रैल के महीने में किसी एक्टिविटी को ज्वाइन करेगा, उसमें इन्वॉल्व रहेगा और आप पे ध्यान कम देगा, यानी उसका नया शौक कोई एक्टिविटी होगी, याद रखिएगा। साथ ही साथ जो आपका पार्टनर है उनको अपने काम के लिए कोई सम्मान, कोई अवार्ड भी अप्रैल के महीने में मिल सकता है और आपके पार्टनर के धन पद वृद्धि के योग बनते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो आपके पार्टनर के लिए तो अप्रैल का महीना बहुत लाभदायक रहने वाला है। अब बात करते हैं पति पत्नी के लिए। तो पति पत्नी के लिए देखा जाए एक तारीख से लेकर और 30 अप्रैल तक का पूरा महीना अगर आपकी पार्टनर वर्किंग है तो उनके पाद धन लाभ के योग बनते हैं। ऑफिस के अंदर उनके काम की तारीफ होगी। यदि हाउस वाइफ हैं आपकी तो कहीं ना कहीं वो किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहने वाली है, नया कोई ऑनलाइन या जाकर कोर्स करने वाली है। यानी कुल मिला के देखा जाए तो आपका पार्टनर कुछ नया सीखने वाला है और कुछ उनके अप्रैल के महीने में कुछ नया जीवन में होने वाला है। वेट एंड वॉच करें।
अब बात कर लेते हैं व्यापारियों की स्थिति, यानी जो कुंभ राशि वाले दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, उनकी स्थिति के बारे में बात करें तो एक तारीख से लेकर और तीस अप्रैल तक देखा जाए काम में तेजी रहेगी। पुराना काम या पुराने ग्राहक एकदम से आप पे वापसी आने लगेगी, यानी कि काम बढ़ जाएगा आपका। साथ ही साथ कोई नई डील भी आपको अप्रैल के महीने में मिल सकती है। लेकिन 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 मित्रों, बिजली से आप परेशान रहेंगे, यानी बिजली बार बार जाएगी, बिजली की खराबियां ज़्यादा होंगी संस्थान के अंदर और उपकरण मशीन पे आपका खर्चा रहेगा, लेकिन काम में वृद्धि रहेगी। तो कुल मिला के देखा जाए काम में अप्रैल के महीने में बहुत अच्छी वृद्धि हो रही है, यानी कि एक तरफ तो आपके पुराने काम आप पे वापस आ रहा है या पुराने ग्राहक आपके पास वापस आ रहे हैं, दूसरी ओर नई डील के भी योग बनते हैं। हाँ, हालांकि अप्रैल के महीने में थोड़ा बहुत परेशानियां सहनी पड़ सकती है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए व्यापारियों के लिए अप्रैल का महीना निर्णयदायक रहेगा, याद रखिएगा। और मित्रों, अगर आपने डिटेल में जानना है, ये तो मैं जनरल बता रहा हूं, अगर आपने डिटेल में जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine इस पे व्हाट्सएप पे अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ, अपना प्ले, प्लेस ऑफ बर्थ और साथ ही साथ अपना मुख्य प्रश्न लिख के मुझे व्हाट्सएप करें। याद रखिएगा, व्हाट्सएप करें। साथ ही साथ मेरे से टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कर ले। तो इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।